नमस्कार दोस्तों मेना नाम राजीव है और आप देख रहे हो फिल्मी ओपीनियन तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे लाइन्स गेट प्लेएक में रिलीज हुई एक नई वेब सिरीज जुगाडी स्थान की और जो आप जानते हों कि 4th of March को ये रिलीज हुआ है ला बात करेंगे डीटेल में वीडियो के अंदर लेकिन ये जो वेब सिरीज है उनके पिछले वेब सिरीज जो हिक अपस जो आया था उससे काफी बहतर और काफी आप बोल सकते हों कि रिजनबल है काफी आप बोल सकते हैं इसमें रियलिस्टिक कहानी दिखाईगे ये सकते हैं और एडुकेशन को एक तमासा कैसे ये पॉलिटिकल सिस्टेम जो है ये एडुकेशन को कैसे तमासा मनाता है उसका बोल सक तो एक जीता जाकता नमूना इस वेब सिरीज के अंदर में दिखाया गया है तो काफी अनिजूल सा कहानी है काफी डिफरेंट सा कहानी है जहां पे CEO की बात की जाई रही है, एक उनिवरसिटी जहां पे स्टूडेंट्स जो है medical, journalism बहुत सरे streams में पढ़ने के लिए आते हैं और वह स्टूडेंस में जो सबसे meritless के उपर वाले स्टूडेंट है वो एक बोल सकते हैं चकर में वह फज जाता है जहां पे वो दूसरे candidates के लिए सारे government examination को जो प्रिली examination होता है उसमें जाके वो बैठ जाते हैं उनके जगह में उनको clear करवाते हैं यह पुरा बहुत बड़ा corruption है जो पूरा उस university को घेर चुका है साथी में माल लिजे education की जो book purchasing की जो चीजिया है मतलब library जो है वो कितना corrupted हो सकता है उसमें जो student election जो है वो कितना corruption हो सकता है यह सारी चीजे को मतलब चीजों को एक साथ इसका अंदर में दिखाए गया है तो समझी पा रहे हो कि कहानी काफी अलग है और इसमें जो खिरदार जितने भी मतलब stars यहां पे perform कर रहे है जैसे सुमीद व्यास की म कर रहे है तानवी आजमी है जो यहां पे एक प्रिंसिपल की चैरेक्टर प्ले कर दी है वाइस चैंसलर की और साथी में ऐसा चनना है जो जर्नलिजम की student है यहां फिर मानली जीए यहां पे बहुत सारे ऐसे नाम यहां पे आ जाएंगे गोपलदत है जो यहां पे एक वैसे education system में जो दलाल आप बोल सकते हो ना तो ऐसा ही एक किरदार वो प्ले कर रहे है तो बहुत सर ऐसे किरदार है और साथी में बहुत नए newcomers है जो इसके अंदर में बहुत prominent role इससे पहले तो किया नहीं है लेकिन इसके अंदर में बढ़िया ताबरतोर काम किया है अगर मैं मतल इतव्यास तो है ही जो अच्छे काम करते है और यहां पर एकदम तोरह youth icon type का उनका किरदार है तो वो बहुत ही बढ़िया है बहुत ही अच्छा उन्होंने काम किया है पड़म्रों तो चौट बाद है इन प्रोफेसर्स रोल काफी वो सह में से काफी intellectuals है बंगाली लोग हो जो है ना मतलब इसको एक्सपोस की गई है अर्जून माथूर का एक कैरेक्टर है जो investigative journalist का किरदार प्ले कर रहे तो उनके जरिया जो यह पूरा जो रैकेट है उस रैकेट को बर्स्ट करवाया गया है अब यह सच है गलत है सही है गलत है I don't know और मुझे वो जानने की मतलब अब ऐसा नहीं है कि वो जानना ही परेगा तब जाके आप इसको enjoy करो ऐसा नहीं है अगर मैं पकर भी लेता हूँ ऐसा कुछ भी नहीं होता है फिर भी जो realistic approach के साथ यह दिखाया गया है आपको काफी यह believable लगेगा तो यह बहुत बड़ी बात है साती में student elections, student politics उसमें दो different group का मतलब वो अपना जो आप बोल सकते है उसका जो manifest है उसको सामने रखते हुए किस तरीके से दो election लग रहे है यह जो मतलब बचपन की सारी यादे है यह फिर से आपके सामने उभर के आई यह आप आपका college days जो है उसको miss करने लगोगे तो यह काफी well written और मतलब इसका का काफी direction वगेरा जो है काफी बढ़िया है इसका screenplay जो है वो भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है हां कुछ हद तक मैं कहूंगा कि इसका screenplay जो है वो काफी lengthy है कड़ी माली यह सारे 5 खंटे का run time है तो थोड़ा बहुत आपको बीच-बीच में जगा जो है आपको थोड़ा लग सकता है तो लेकिन यह kind of slow आप बोल सकते हूं कि streaming जो होता है वैसा type का series है जहां पर धीरे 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 कहानी जो आगे बढ़ती है इस कहानी में बहुत सारे किरदार है मतलब 100 के उपर तो हो गई होगा definitely तो बहुत सारे किरदार है और हर किरदार को बहुत अच्छा तर जो आकर्स खुडा ना जो basically मैं बोलूंगा कि आप जानते हूं कि क्रिश का जो कंसेप्ट है मतलब उनका जो क्रिश जो मूवी है उनका भी script इनोंने लिखा था काइड़ बोल के रितिक का और एक movie है तो उनका script इनोंने लिखा था तो काफी पुराने बहुत दिनों से बॉ जो ऐसा तोगी गाना तो कुछ है नहीं लेकिन थोड़ा थोड़ा जहां पर इनको मौका मिला है ना वह नौर्थी स्टुडेंट्स का जो गृप होता है वह अपने जो रिजिनल गाने गाते हैं उसको इसके में इसमें इंक्लूट किया गया है जो काफी ओरीजिनल सा लग है सुनने में और उसका महौल जो है मूजिक का महौल है वह बी कृट होता है है क्रेट करने के लिए मिक्रा सिंग को ला एक सिर्म के लिए तो वह एक गाफिक हां रिख से इंक्लूट किया गया है तो वह सब चीजिव जो है काफी बढ़ या लग दिया और सबसे बढ़ी ची तो ऐसा जआ जा रहा है तो ऐसा अजीब चीज बीच में दिखाना चुरू कर देते हैं उसमें जो होता है कि एक this नहीं देख लिया चलो बहुत एक्टिक था हो अभी दूश्रा सीन देखूँगा ट्रांजिक्शन का टाइम जो है वहां पर मैं पॉप मन खा सकता हूं मैं फ्रिज से प्रिज से जाकर अपना कोल्रिंग्स ला सकता हूं नेकि यहां पर वह ट्रांजिशन सीन को बहुत इंटर प्रिस्टेट होंगे तो मेरे हिसाब से दोस्तों और इसका और एक साइड जो मैं बोलूगा कि डायलोग काफी कॉंटेम्पूररी है और एक्दम अपन मतलब अपन के जैसा जो है ना मतलब कॉलेज लाइप मैं अपन जैसे बात करता था उस टाइप का है तो वह जो फील है या फैमिली मेंबर्स के बच्चों के सामने देखना सही नहीं होगा because of the foul languages के अब जानती हो कॉलिज में दोस्त बात कर रहे तो डिफिनिटल इतना फॉर्मल तो होंगे नहीं वो चीज शोर के बाकी तो सब कुछ ठीक है आप डिफिनिटल इसको देखिए लाइंज गेट प अबता के लिए लुदा